सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चैनल में आप सभी संस्कृत प्रेमियों का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, आज से हमारी यह एक नई कक्षा आरंभ होने जा रही है। बहुत ही महत्वपूर्ण यह कक्षा है संस्कृत के पढ़ने वाले पाठकों के लिए, ठीक है। इस श्रृंखला का नाम है रचनानुवाद कौमुदी। डॉक्टर कपिल देव द्विवेदी जी महाराज एक संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान हुए हैं। उन्होंने अनेक पुस्तकें लिखी हैं। उन्होंने संस्कृत शिक्षण की भी कई पुस्तकें लिखी हैं। ये जो रचनानुवाद कौमुदी आप देख रहे हैं, ये मेरे हाथ में है। कलर अलग है, इसका कलर अलग है, कलर अलग है, सामग्री वही है, ठीक है। ये रचनानुवाद कौमुदी, वो भी रचनानुवाद कौमुदी। डॉक्टर कपिल देव द्विवेदी जी, ये भी डॉक्टर कपिल देव द्विवेदी जी, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ, ये डॉक्टर कपिल देव द्विवेदी लिखा हुआ है, ठीक है। इन्होंने ये तीन पुस्तकें संस्कृत भाषा को सीखने के लिए बनाई, ठीक है। जो भी पाठक, ध्यान रखिएगा, जो भी पाठक पंद्रह वर्ष से ऊपर के हैं, पंद्रह वर्ष वन फिफ्टीन ईयर्स से बड़े हैं, और आगे कितने भी बड़े हैं, आगे की कोई सीमा नहीं है, सौ वर्ष के भी हैं, एक सौ दस वर्ष के भी हैं, अस्सी वर्ष के भी हैं, नब्बे के भी हैं, साठ के भी, सत्तर के, चालीस के, पचास के। यदि वो पाठक संस्कृत भाषा को बिल्कुल नहीं जानते हैं और संस्कृत को सीखना चाहते हैं, समझिएगा एक अध्यापक हैं, गणित के अध्यापक हैं, साइंस के अध्यापक हैं, बायोलॉजी के हैं अथवा किसी अन्य सब्जेक्ट के हैं, हिंदी के अध्यापक हैं, परंतु उन्होंने संस्कृत नहीं पढ़ी। अब वो अध्यापक हैं, वो पढ़ना भी चाहते हैं, तो इस प्रकार के पाठकों के लिए अथवा कोई इंजीनियर हैं, डॉक्टर्स हैं, वो संस्कृत को सीखना चाहते हैं, अथवा कोई बारहवीं कक्षा का, दसवीं कक्षा का कोई विद्यार्थी है जो संस्कृत विषय को लेकर के आगे बढ़ना चाहते हैं, उन सभी के लिए ये तीन पुस्तकें बनाई हैं। ठीक है? ये प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी है, यह रचनानुवाद कौमुदी है और ये प्रौढ़ रचनानुवाद कौमुदी है। तीनों में रचनानुवाद कौमुदी रचनानुवाद कौमुदी जुड़ा हुआ है। ठीक है? इन तीनों पुस्तकों से क्रम से पढ़ने पर प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो, पुरुष हो, अच्छे संस्कृत के जानकार बन जाते हैं, पढ़ाने में समर्थ हो जाते हैं। ठीक है? ये बहुप्रसिद्ध पुस्तकें हैं। ठीक है? बहुत प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। अब इसको क्रम से पढ़ना होता है, ध्यान देंगे। इसमें सबसे पहले इसको पढ़ना होता है प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी। आप बिल्कुल भी संस्कृत नहीं जानते हैं और संस्कृत सीखना है तो आपको कैसे चढ़ना पड़ेगा? पहली सीढ़ी है ये, इस पर आपको पैर रखना होगा, इसमें प्रवेश करना होगा, ऐसे देख करके इसमें प्रवेश करना है, <laughs> पढ़ना है। फिर इसको पढ़ने के बाद फिर द्वितीय श्रेणी की, माना और थोड़ा अच्छी प्राउड लेवल की संस्कृत सीखनी है, फिर उसके लिए बनाई है रचनानुवाद कौमुदी। ठीक है। और फिर और हाई लेवल की संस्कृत सीखनी है, फिर बनाई है प्रौढ़ रचनानुवाद कौमुदी। ये तीनों पुस्तकें पढ़ लेने के बाद कोई भी व्यक्ति संस्कृत का अच्छा जानकार बन जाता है, अनुवाद, संभाषण आदि, लेखन आदि करने में समर्थ हो जाता है। ध्यान अब हम पढ़ा रहे हैं इस पुस्तक को। इसका अर्थ हुआ, इससे पहले ये पुस्तक पढ़नी चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा, इस पुस्तक को इसी YouTube चैनल पर, devvani sanskritam YouTube चैनल पर पूरा पढ़ा दिया गया है, पूरा आरंभ से लेकर के अंत तक इसका उत्तरमाला के साथ में, आंसर शीट के साथ में विस्तार से सभी कक्षाएँ पढ़ा करके कोर्स तैयार कर दिया। ध्यान दीजिए।
ये कोर्स तैयार है, इस कोर्स का हमने नाम रखा है प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स। ठीक है, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा चैनल की और वहाँ देखिएगा प्लेलिस्ट में वहाँ लिखा होगा प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी और ब्रैकेट में लिखा होगा न्यू कोर्स। ठीक है, तो यदि आपने ये अभी नहीं पढ़ी है तो आपको ये पहले पढ़नी होगी। ठीक है, और यदि आपने ये पढ़ ली है, ध्यान देंगे, ये यदि आपने पढ़ ली है फिर आप और अपनी संस्कृत को अच्छा करना चाहते हैं, फिर आपके लिए है ये द्वितीय श्रेणी का कोर्स रचनानुवाद को। ये पूरी पुस्तक आपको इस कोर्स में विस्तार से पढ़ाई जाएगी। इन पुस्तकों को आप यदि पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप पीडीएफ इसकी गूगल में जाकर के सर्च करके पीडीएफ को अपलोड कर सक डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि ये पुस्तकों की पीडीएफ को अपलोड कर दिया गया है इंटरनेट पर, तो वहाँ से आप ले सकते हैं। पुस्तकें चाहिए तो आप अपने आसपास की जो बुक्स की शॉप हैं उन पर जाकर के पता कर लीजिएगा, वहाँ से मिल सकती हैं। नहीं मिलती हैं तो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है, इस लिंक पर आप क्लिक करके सभी का पुस्तकों को ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, क्रय कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। ठीक है, उचित मूल्य पर। ठीक है, तो अब हम इस इसको आरंभ करने जा रहे हैं। इसके लिए भी एक प्लेलिस्ट बना दी जाएगी, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। क्या इसकी प्लेलिस्ट बना दी जाएगी यहाँ पर, रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स। ये प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स थी और ये बनेगी रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स, ब्रैकेट में न्यू कोर्स लिख देंगे। तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो उस पर सभी कक्षाएँ आपको क्रम से मिलेंगी। और इस कोर्स को पीडीएफ के साथ में आप देववाणी संस्कृतम ऐप के अंदर भी पढ़ सकते हैं, ध्यान देंगे, ऐप के अंदर भी आप पढ़ सकेंगे। ऐप को डाउनलोड करने के लिए भी हमने वहां लिंक दे दिया है, ठीक है। परंतु ध्यान रखेंगे यूट्यूब चैनल पर ये सभी कक्षाएँ आपके लिए निःशुल्क रहेंगी। ऐप के अंदर ऐप की पॉलिसी के अनुसार आपको पढ़ना होगा, ठीक है।
तो आज से इसको हम आरंभ कर रहे हैं। यदि आपने इसको पढ़ लिया है अथवा ध्यान देंगे, अथवा आप थोड़ी संस्कृत पहले से जानते हैं, ये जो पुस्तक है ये सामान्य संस्कृत आपको सिखाती है। सामान्य संस्कृत को आपने अन्य किसी पुस्तक के माध्यम से मानिएगा सीख लिया, अब आप अपनी संस्कृत भाषा को और सुधार करना चाहते हैं, उसमें इम्प्रूव माने उसमें और अच्छा गुणवत्ता लाना चाहते हैं, तो भी आप इस कोर्स को पढ़ सकते हैं। फिर आपको हम निवेदन करेंगे, ये पूर्णतः आपके लिए निःशुल्क है, इसका कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा, ध्यान देंगे। आपसे सहयोग अवश्य मांगते रहेंगे, परंतु आपसे फीस नहीं ली जाएगी, आपसे कोई शुल्क नहीं निर्धारित होगा। आप स्वेच्छा से जो कुछ दें तो ठीक है, नहीं तो पढ़ें। हमारा लक्ष्य है कि एक करोड़ लोगों को उनके गृह पर ही ऑनलाइन माध्यम से संस्कृत भाषा का शिक्षण देना। इसलिए हमारी टीम और हम, हमारा जो संस्थान है देववाणी संस्कृतम ट्रस्ट न्यास, वो कार्य कर रहा है। ठीक है, तो ये सामान्य सूचनाएँ हैं। इस पुस्तक के अंदर आप पीडीएफ को डाउनलोड करके इसमें देख लीजिएगा, इसकी जानकारी पूरी मिलेगी जो आ, इसमें भूमिका लिखी है। ठीक है, ये वस्तुतः यदि आप नेट कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, पीएचडी आदि कर रहे हैं संस्कृत विषय को लेकर के, तो वहाँ पर ये काफ़ी सहयोगी पुस्तक होती है। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है पूरा, यहाँ पर इन्होंने सब उपयोगिता लिख दी है। अब मैं आपको यहाँ पढ़ के नहीं बताऊंगा, ठीक है, इतना कार्य तो आप भी कर सकते हैं, पढ़ना है तो पुस्तक मंगा के इसकी भूमिका को पढ़िएगा अथवा पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। ठीक है, इसके अंदर साठ अभ्यास हैं, इसके अंदर हैं तीस अभ्यास, इसके अंदर है साठ अभ्यास। बोलो कितने? साठ अभ्यास हैं इसके अंदर। तो साठ अभ्यास आपको पूरे उत्तर माला के साथ में क्रम से मिलेंगे। पहले हम पढ़ाएंगे, फिर उसके जो अनुवाद आदि बनाने के लिए देते हैं वो दिए जाएंगे, फिर उसको आपको लिख करके यहीं पर बोर्ड पर चेक भी कराया जाएगा। सब कुछ यही आपको टीचर मिलेगा। ठीक है, तो आइएगा आज से इसका श्री गणेश करते हैं। दक्षिणा के रूप में हम आपसे एक निवेदन करते हैं कि आप इस कोर्स की वीडियोज को अधिक से अधिक अपने सोशल प्लेटफॉर्म पर लोगों के लिए शेयर करते रहें, क्योंकि हमारा उद्देश्य है संस्कृत भाषा का निस्वार्थ भाव से प्रचार एवं प्रसार करना।
ठीक है जी? चलिएगा। तो ये तो सामान्य जानकारी हो गई, अब हम इसको पढ़ना आरंभ करेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट आपको बता दिया, रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स नाम से बनेगी, ठीक है। और यदि आपको इसका कोर्स यदि वहाँ प्लेलिस्ट में नहीं मिलता है तो आप हमसे भी संपर्क करके ले सकते हैं। devvani sanskritam के चैनल के जो नंबर हैं वो इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहाँ पर देख करके आप व्हाट्सएप पर संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है। और हमने चैनल जो व्हाट्सएप नंबर है उसका लिंक भी दिया, वहाँ क्लिक करके आप सीधे व्हाट्सएप पर आ सकते हैं, ठीक है। ये चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें देख लीजिएगा। चलिएगा, तो संस्कृताय नमः। तो आप सभी को नमस्कार, संस्कृत भाषा के लिए नमस्कार। रचनानुवाद कौमुदी, ठीक है, कक्षा एक, प्रथमा कक्षा, ठीक है। चलिएगा, अब चलते हैं इसके प्रथम अभ्यास पर। ओपन कर लीजिएगा, ये इसका प्रथम अभ्यास है, ठीक है। जैसा जैसी प्रक्रिया पद्धति जी इस पुस्तक में अपनाई है, उसी प्रकार की प्रक्रिया पद्धति इसमें भी अपनाई है। इसमें सामग्री को बढ़ा दिया गया, इसमें तीस अभ्यास थे, इसमें साठ अभ्यास कर दिए, ठीक है। इसके शब्दकोश में बीस शब्द आते थे, इन्होंने इस वाले भाग में प्रत्येक शब्दकोश में, प्रत्येक अभ्यास के शब्दकोश में पच्चीस कर दिए। सामग्री को बढ़ा दिया है, नियमों को बढ़ा दिया है, अनुवादों को बढ़ा दिया है, ये विशेष है, ठीक है। चलिएगा, तो अभ्यास एक, इस अभ्यास में ये क्या पढ़ाएँगे, शब्दकोश पढ़ाएँगे। शब्दकोश के अंदर पच्चीस शब्द होंगे यहाँ पर, ठीक है। ये आपको स्मरण करने होंगे, याद करने होंगे, अथवा आपको ध्यान रखना होगा। प्राय करके अधिकतर शब्द तो आपके इस पुस्तक में ही आ चुके हैं, इसलिए अधिक रटने की आवश्यकता नहीं है। और व्याकरण का आप बताएँगे, व्याकरण भी पढ़ाएँगे इसमें, सामान्य जो व्याकरण होगा विशेष वो भी पढ़ाएँगे। आइएगा शब्दकोश को देखते हैं क्या पढ़ा रहे हैं। ये विभाग कर दिए हैं, इसमें का विभाग में बताते हैं साहा माने वह, सह मीन वह। तौ वे दोनों, ते वे सब, भवान आप, ये पुल्लिंग में है, भवती आप स्त्रीलिंग में है। ये क्या है? सर्वनाम है। सारी बातें आपको प्रारंभिक में पता दिया है, सब पता है, इसलिए विशेष समझाने की आवश्यकता नहीं है। राम राम, ईश्वर ईश्वर या स्वामी, बालकाः बालक, मनुष्याः मनुष्य, नराः मनुष्य, ग्रामाः गांव, नृपाः राजा, विद्यालयः विद्यालय। ये तेरह शब्द हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ तेरह शब्द यहाँ तक हो गए। खा, ये हो गया आपका ख विभाग में क्या है, धातु आती है, जैसे भू होना, पठ पढ़ना, लिख लिखना, हंस हंसना, गम जाना, आगम आना, ये छह धातुएँ हैं, ठीक है। गा गा में अव्यय होते हैं, अत्र यहाँ, यह यहाँ, यत्र जहाँ, तत्र वहाँ, कुत्र कहाँ, क्व कहाँ, ये छह। अब देखिएगा छह छह बारह मटवाल हो गए और ये तेरह थर्टीन ट्वेंटी फाइव हो गए, पच्चीस शब्द हो गए, ठीक है। अब देखिएगा, अब देखिएगा, अब आपको इसमें क्या करना है, अब आप देखिए मैं इसमें आपको मिलान बताता हूं, ठीक है। इस पुस्तक के प्रथम अभ्यास में, इस पुस्तक के प्रथम अभ्यास में इसमें से क्या क्या पढ़ाया था, सेम देखिएगा, यहां पर भी वही है प्रथम अभ्यास इसका, मैं पढ़ के बता देता हूं। साह वाह तौ वे दोनों, ते वे सब, काह कौन, यही पढ़ाया इसमें, ठीक है। कहा पढ़ाया भी नहीं इसमें, ये वाले शब्द इसमें नहीं पढ़ाए थे, ये इसमें एक्स्ट्रा आ गए। भवान भवती पर पढ़ा दिए, इसमें आगे चल के पढ़ा दिए हैं। अब देखिएगा आगे, राम राम, ईश्वर ईश्वर, बालका बालक, मनुष्या मनुष्य, नरः, अब ये नरः इसमें अधिक आ गया मनुष्य। फिर नृपाह या नृपा आ गया, ठीक है। और फिर विद्यालय, विद्यालय भी आ गया।
और ग्राम गाँव भी आ गया। तो इसमें एक शब्द ये अधिक पढ़ा दिया और एक शब्द आपका यही पढ़ा और ऊपर का पढ़ा दिया था। का नहीं है इसमें इसमें का था। भवती और भवान और भवती पढ़ा दिया था। और देखिएगा, धातु धातु इसमें भू इसमें है, पठ इसमें है, लि गम गम भी है इसमें, आगे और हस हस भी है, बस इसमें चार धातु थी। इसमें लिख लिख और आगम, ये दो और बढ़ा दिए तो आपको दो ही तो याद करनी है, बाकी तो आपको याद है पहले से ही। है, बहुत सा तो सब कुछ तो याद ही है, देखो। इसलिए इसको पढ़ने के बाद ही इसको पढ़ना चाहिए। अब गमे आ जाइएगा, देखिएगा। अत्र यहाँ, तत्र वहां, यत्र जहां, कुत्र कहाँ, किम क्या। अब यहाँ पर क्या बढ़ा दिया? यह बढ़ा दिया, ठीक है, और क्व बढ़ा दिया, ये दो शब्द बढ़ा दिए, क्व और इह। बाकी शब्द यहाँ पर हैं सारे। तो इसलिए आप इसको पढ़ लीजिएगा पहले, यदि पढ़ लिया फिर आपको कोई परेशानी नहीं है, फिर आपको यही पढ़नी है। चलिए अब आएंगे सामान्य सूचनाएं, जैसे उस प्रारंभिक में थी वैसे ही यहां पर भी ये दे रहे हैं सूचनाएं, देख लीजिएगा। ये सभी संकेत अभ्यासों के लिए हैं। आगे ये वाले जो संकेत दे रहे हैं ये वाले, ये आगे अभ्यासों में ही प्रयोग होंगे। क्या सूचनाएं? नंबर एक, अच्छा ये संकेत नहीं है, हाँ ये भी संकेत है और ये भी संकेत इसी के अंदर आएंगे, सारे आएंगे। नंबर एक, शब्दकोश के लिए ये स्मरण कर लें, माने ये जो शब्दकोश है इसमें हम क्या रखेंगे, विभाग, जैसे क विभाग में किस प्रकार के शब्द रखे जाते हैं, संज्ञावाची या सर्वनाम, दो प्रकार के शब्द रखे जाएंगे। ख विभाग में धातु या क्रियावाची शब्द रखे जाएंगे, क्रिया को कहने वाले शब्द। और ग विभाग में अव्यय या क्रिया विशेषण रखे जाएंगे, ठीक है, जैसे कि उसमें भी रखे गए यही। घ में रखे जाएंगे विशेषण शब्द केवल। इसमें क्या है, हर अभ्यास में चारों विभाग आवश्यक नहीं है, किसी में दो हो सकते हैं, किसी में तीन हो सकते हैं, किसी में चारों हो सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, तीन दिए हैं इन्होंने। क इसमें सर्वनामवाची हो गए आपके और संज्ञावाची शब्द हो गए ये। ख में धातु आ गई आपकी और ग में अव्यय आ गई, ठीक है। आगे आगे और ही जोड़ते जाएंगे तो ये है, ये आपको हमेशा आगे ध्यान रखना है।
फिर है नंबर दो का विभाग, चिन्ह, ठीक है। चिन्ह बता रहे हैं, इसमें लगा ऐसी जो लकीर, ये लकीर है, ये ऐसी ये है, अर्थात लकीर, इसको लकीर कह रहे हैं। तक अर्थ का बोधक है, तक अर्थ का बोध कराइए, उसमें भी था प्रारंभिक में। जैसे एक और ये लकीर कर दी दस, तो इसका अर्थ क्या हुआ, एक से दस तक। क्या है, एक से दस तक। राम और बीच में लकीर कर दी ये चिन्ह विद्यालय, तो इसका अर्थ है राम से विद्यालय तक के शब्द, जो भी कुछ कहेंगे आगे, ये समझना, लकीर का अर्थ है हमें समझना आगे। खा वत अर्थात तुल्य सदृश, जहाँ पर वत का प्रयोग करेंगे, वत का प्रयोग करेंगे तो उसमें उसका अर्थ क्या समझना, समान। जैसे रामवत, इसमें वत लगा दिया तो अर्थात राम के तुल्य। आगे कहीं रूप आदि चलेंगे तो यहाँ रामवत का अर्थ है राम के तुल्य। भवतीवत का अर्थ हुआ भवत, अर्थ भवती के तुल्य, रूप चलेंगे, रूप चलाए जाएँगे इसलिए, ठीक है। चलिए, ये तो बस समझने वाला था, इसमें कुछ रटना नहीं है आपको। आगे है नंबर तीन का राम और ये लकीर विद्यालय, तो इसका अर्थ क्या हुआ, रामवत, अर्थात राम शब्द से विद्यालय शब्द तक के रूप राम के तुल्य चलेंगे। भू और, और आगम, तो भू धातु से लेकर के आगम धातु के रूप भवतीवत चलेंगे। अब ये राम से विद्यालय, अब कहाँ देखना है, ये यहाँ देखना है। जैसे ये राम शब्द है, राम से विद्यालय, तो इसका अर्थ हुआ राम ईश्वर बालक हरीश्वर बालक मनुष्य नरः ग्राम नृपः विद्यालय, इनके रूप राम के समान चलेंगे, ये कहना चाह रहे हैं शॉर्टकट में। ठीक है। भवती कौन भू से लेकर के आगम तक भवती, तो यहाँ से इन धातुओं के रूप भवती के समान चलेंगे, ये समझना है। समझना ये तो सब कुछ तो प्रारंभिक में बहुत बार हो चुका है, फिर भी इसको हम पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है इसलिए बता रहे हैं। ये हो गया आपका। अब आ जाइएगा आगे, व्याकरण विभाग में क्या पढ़ाएँगे, तो शब्दकोश का हो गया, इसमें इस अभ्यास में पढ़ाएँगे लट लकार बताएँगे थोड़ा, परस्मयी पद बताएँगे, कर्तृवाच्य बताएँगे। ये आपको समझ में आ रहा होगा, सब बहुत विस्तार से पढ़ाया प्रारंभिक में हमने, फिर दोबारा आ रहा है। लट लकार वर्तमान काल होता है, परस्मयी पद भवती आदि जैसे रूप होते हैं, परस्मयी पद, आत्मनेपद, उभय पदी, ठीक है। और कर्तृवाच्य कर्ता, कर्तृवाच्य तीन वाच्य होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। तो कर्तृवाच्य के बारे में बताएँगे।
नंबर एक देख लीजिएगा पुस्तक में। रामाः रामौ रामाः प्रथमा कर्ता। ये कहते हैं, ये क्या राम के रूप है। राम के रूप, रामम रामौ रामा द्वितीय व्यक्ति ये कर्म में होती है। कहने का अर्थ ये है, आपको राम के रूप याद हैं, अभी करने नहीं है, याद हैं आपको, समझ लीजिएगा। उसमें से आपको ये भी पता है कि जो प्रथमा के रूप होते हैं वो कर्तृवाच्य में किसमें होते हैं, कर्ता में। ये प्रथमा व्यक्ति के रूप हैं तीनों, तो वाक्य में कर्ता में इनका प्रयोग होगा, कर्ता के रूप में। और ये द्वितीय के रूप है रामा राम रामान, तो ये द्वितीय के का किसमें होते हैं, कर्म के रूप में। ये इसके संक्षिप्त रूप बता रहे हैं इसको चलाने के लिए अकारांत पुल्लिंग के। ये आपको बहुत सिखाया है जोड़ करके, जुगाड़ बना करके, और बता देंगे, ठीक है। जैसे इसमें राम शब्द है तो राम में पीछे अह जोड़ दिएगा। हमने ये बताया था आपको कि जब भी संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ने की प्रक्रिया होगी उसमें क्या करना है, जो मूल शब्द है राम, उसमें क्या हमें अंतिम का अक्षर हटा देना होता है। इसमें हम क्या कर देंगे, राम को ऐसा बना लेंगे, राम आ हटा देंगे। ये क्या है, ये जो अ है इसको हटा देंगे। अब ये राम मकारांत करके फिर ये जोड़ते जाएँगे, आह रामाह, औ रामौ रामाह, ये रूप बन गया। इसी प्रकार से पढ़ाया है। अच्छा, रामम रामौ रामा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, पूरे राम शब्द के रूपों का एक बार आवृत्ति करनी है, ठीक है। मैं करा देता हूं आपको, ठीक है। ये राम शब्द के रूप हैं, आपको पहले से याद हैं, फिर भी हम आपको अभ्यास करा देते हैं, मेरे साथ बोल लीजिएगा, ठीक। रामाः रामौ रामाः रामम रामौ रामान रामेण रामाभ्याम रामैः रामाय रामाभ्याम रामेभ्यः रामात् रामाभ्याम रामेभ्यः रामस्य रामयोः रामाणां रामे रामयोः रामेषु हे राम हे रामौ हे रामा। ठीक है, याद है हमने इस पुस्तक में न जाने आपको कितनी बार उच्चारण कराया, इसमें तो बहुत आसानी धीरे धीरे पढ़ाया था। ठीक है, अब क्या है ये प्रथमा विभक्ति, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, पता ही है आपको। अब इनको रूपों को बनाने के लिए, क्योंकि इन्होंने कहा राम के समान ही विद्यालय तक सभी शब्दों के चलेंगे, अब आपको अभ्यास करना होगा। तो सभी रूपों को रटना ना पड़े, इसलिए इन्होंने यहाँ पर जुगाड़ बता दी थी ये। ये क्या है? संक्षिप्त प्रत्यय आपको बता दिए। ठीक है। ये क्या है? संक्षिप्त प्रत्यय। तो प्रथम आह, औ, आह, अम, औ, आन, एन, आभ्याम, ऐः, आय, आभ्याम, एभ्य, आत, आभ्याम, एभ्य, अस्य, अयोः, आनाम, ए, अयोः, एषु, आ, औ, आह। अब जैसे मानिएगा, विद्या ये है। हमारा क्या है? ये शब्द है, हम ले लेते हैं आपके लिए। सरल रूप बनाना सरल है बिल्कुल। आ, बालक क्या है? बालक लेते हैं ठीक है ध्यान देंगे। बालक। अब हमने आपको क्या बताया जब किसी आपको रूप बनाने हैं इसके तो क्या करना है? इसका सबसे जो अंतिम अक्षर है इसमें इसमें क में क में क्या क्या अक्षर हैं? क प्लस अ, यही तो है। तो इसको अ को हटा देंगे, अ को हटाएँगे, क्या बचेगा? ये हमारा ऐसा बचेगा, बाला का हलंत। अब क्या करना है आपको, प्रत्यय ये जोड़ते जाने, ये जो संक्षिप्त प्रत्यय को जोड़ते जाइएगा, इसमें अपने आप रूप बन जाएँगे। बालकाः बालकौ बालकाः, बालकम बालकौ बालकान। ये जो डैश है ये तो ये बताते हैं इसके ऊपर जैसा वैसा ही है यहाँ पर भी। बालकेन बालकाभ्याम बालकैः, बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकात् बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकस्य बालकयोः बालकानां, बालके बालकयोः बालकेषु, और हे बालक हे बालकौ हे बालका। बन गए रूप आपके, ठीक है। बस इसी प्रकार से आपको क्या करना है, इसमें जो शब्द आए हैं इनके रूप भी आपको बनाने हैं, पूरे के बनाने हैं यहाँ पर इनके, ठीक है। राम के तो बता ही दिए, ईश्वर बालक के भी बता दिए, मनुष्य नर ग्राम नृप विद्यालय, इनके सबके चलाने संक्षिप्त प्रत्यय लगा कर, ठीक है। इसमें क्या करना है देखिएगा, यहाँ पर ये जो संक्षिप्त प्रत्यय है इनमें ध्यान रखना है। अभी बता देते हैं, आगे चल के नियम आपको प्रारंभिक में पढ़ा दिया गया है, फिर पढ़ाया जाएगा इसमें। यहाँ पर क्या है, ये एक यहाँ पर और यहाँ पर, ये जो है ना और ये ना, इनको कहीं कहीं पर क्या हो जाता है, अणा हो जाता है, ऐसा हो जाता है। कहाँ होता है कहाँ नहीं होता है, ये वैसे नियम आपको पढ़ाया गया है, फिर आपको पढ़ाया जाएगा, परंतु अभी हम नियम नहीं पढ़ाएँगे आपको। अभी आपको आज के शब्दकोश में कहाँ कहाँ अणा लगाना है, कहाँ कहाँ न रखना है आपको, ये मैं बता देता हूं, ठीक है। देखिएगा, जब आप इसमें क्या हो जाएगा, अणा हो जाएगा और अणा हो जाएगा इसमें भी, ठीक है, जो अणा हो जाएगा और इसमें नहीं होगा, ये तो मैं चला दिया, इसमें हो जाएगा, अरे इसमें हो जाएगा, ये इसमें भी हो जाएगा, इसमें भी हो जाएगा, इसमें भी हो जाएगा, इसमें नहीं होगा, ठीक है। इसमें इन दोनों में क्या रहेगा, इनमें रहेगा ना, जैसा है वैसा ही रहेगा, बस। नियम आगे आएगा, वहां पढ़ाया जाएगा। तो ये आपको ये करना है, ठीक है, बता दिया मैंने आपको ये। यहां इन्होंने कहा है कि जैसे संक्षिप्त रूप शब्द के अंत में लगेंगे, शब्द के अंत में मैं बताया अंतिम वर्ण हटा करके लगाना है, जैसे बालकाः बालकौ बालका बालकम आदि, ये हो गया आपका। अब आपका आगे चलते हैं, ठीक है।
भू धातु लट लकार वर्तमान काल। ये बताएँगे, यहाँ पर बता रहे हैं। लट लकार वर्तमान काल को ये तो जैसे भवती, भवता, भवंती, प्रथम पुरुष प्रथम पुरुष का बता रहे हैं। आपको याद में आप तीनों पुरुषों में हमको देख लेना है। ठीक है? दिखा देंगे अभी। इसका संक्षिप्त प्रत्यय ये बता रहे हैं कि ये रूप कैसे बनाए जाते हैं। अति, अता, अंति, इसके संक्षिप्त प्रत्यय हैं। इनको जोड़ करके आप दूसरी धातुओं को भी बना लेंगे। ठीक है? ये लिखा हुआ संक्षिप्त प्रत्यय अंत में लगाकर अन्य धातुओं के रूप बनाइए, जैसे पठका पठती, पठता पठंती, लिखती लिखता लिखंती, हसती हसता हसंती, गच्छति गच्छता गच्छन्ति, आगच्छति आगच्छता आगच्छन्ति। ठीक है? ये प्रथम पुरुष के हैं। अब आपको मैं ये दिखा रहा हूँ कि हमें पूरा कर लेना है इसका। अच्छा इसका यहाँ पर है नहीं। मैं आ, ये है। देखा नहीं ये वाला। भू धातु का ये आपको रूप याद है पूरा पहले से। वर्तमान काल। ये प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष ये तीन पुरुष होते हैं। तो भवती भवतः भवंती भवसी भवतः भवथ भवामी भवावह भवाम। तो यहाँ पर क्या करना है? ये भू धातु है, भू को हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर भव बना लेते हैं, भव। भव में आगे संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ते जाएँगे तो रूप बन जाएँगे। संक्षिप्त प्रत्यय हमारे इन्होंने बताए हैं, प्रथम पुरुष माने ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और ऐसे पुरुष हैं। तो ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और ये प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। प्रत्यय क्या बता रहे हैं? अति, अतः, अंति, असी, अथः, अथ और आमी, आवह, आम। ठीक है? अब करना क्या है आपको? अब भूमि आप जोड़ते जाइएगा, रूप बन जाएगा पूरा। भवती, भवतः, भवंती, भवसी, भवथः, भवथ, भवामी, भवावह, भवाम। इसी प्रकार से जैसे हमारी दूसरी धातु क्या है? पठ। पठ। अब पठ में जोड़ते जाइएगा। पठती, पठता, पठंती, पठसी, पठथा, पठत, पठामी, पठावह, पठाम। ठीक है जी? ये हो गया हमारा। तो ये आपको, ये मैंने पूरे आपको तीनों पुरुषों के याद कर लेने हैं।
अब यहाँ पर ये बता रहे हैं कि जो लट आदि में क्या होता है, गम को क्या कर लेना, गच्छ बना लेना है। गच्छ में संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ने हैं और आगम को आगच्छ बना लेना है। यहाँ पता देता हूँ मैं आपको रूप चलाने हैं, ठीक, अभ्यास करना है। ये तो भू का बता दिया, भू को भव करके संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ना, पठ में ऐसे ही जोड़ना, लिख में भी जोड़ना, लिखती, लिखता, लिखंती, लिखसी, लिखथा, लिखत, लिखामी, लिखावह, लिखामह। और हस का भी ऐसे ही, हसती, हसतः, हसंती, हससी, हसथ, हसथ, हसामी, हसावह, हसामह। गम का, गम को क्या करना है, संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ने से पहले इसको गच्छ बना लेना है, फिर संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ना है। गच्छति, गच्छता, गच्छन्ति, गच्छसि, गच्छथा, गच्छथ, गच्छामि, गच्छावह, गच्छामः। ठीक है, अभ्यास आपको करना है। ऐसे आगम को क्या कर लेना, आगम में भी आगच्छ कर लेना है, आ है जोड़ते जाना है। आगच्छति, आगच्छतः, आगच्छन्ति, आगच्छसि, आगच्छथ, आगच्छथ, आगच्छामि, आगच्छावह, आगच्छामि, आगच्छावह, आगच्छामः। ठीक है, ये आपको अभ्यास करना है। ठीक है, लिख लीजिएगा, लिख करके और अभ्यास कर लीजिएगा। ये हो गया हमारा इसमें। अब है हमारा आगे नियम। अब व्याकरण के नियम बताएँगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ये क्या होता है, दो प्रकार के नियम बनाए, एक स्टार के नियम बनाए और एक ऐसे बनाए हैं इन्होंने। ये वाला विशेष नियम माना गया है, ये सामान्य नियम माना गया है, इतना ध्यान रखेंगे, ठीक है। नियम एक, कर्ता के अनुसार क्रिया का वचन और पुरुष होता है। जब कोई हम वाक्य बनाते हैं तो उसमें जो कर्ता, कर्ता माने प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, बस कर्ता में यही चीज देखनी है। तो उसके अनुसार ही क्रिया का वचन और पुरुष होता है। यदि कर्ता प्रथम पुरुष का है तो क्रिया भी प्रथम पुरुष की होगी, कर्ता एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन होगी। इसी प्रकार द्विवचन, बहुवचन। जैसे सह पठति, तो ये सह कर्ता प्रथम पुरुष एक वचन है, इसलिए क्रिया भी प्रथम पुरुष एक वचन की होगी, क्रिया होगी, ठीक है। तो ये सह पठति में पठति आ गया, तो ये सामान्य नियम है आपका। है तो इसमें विशेष दिया पर सामान्य है। नियम दो, भवत आप शब्द के साथ सदा प्रथम पुरुष आता है। क्या?
हिंदी में माने जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं आ, आप बोलते हैं। तो संस्कृत में ये बता रहे हैं कि आप शब्द का अर्थ होता है मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष जो होता है उसके लिए भवात भवत शब्द का प्रयोग होता है। ठीक तो मध्यम के साथ में मध्यम पुरुष आना चाहिए। मध्यम कर्ता के साथ में, क्योंकि मध्यम को कहने वाला है। हम तुम भी कह सकते हैं, आप भी कह सकते हैं। तो कहते हैं नहीं, भवत शब्द जब कर्ता में बनाएँगे हम कर्ता तो उसके साथ में चाहे वो मध्यम को पुरुष को कहे, परंतु जो क्रिया होगी वो प्रथम पुरुष की होगी, वचन उसके अनुसार होगा। सदा प्रथम पुरुष आता है, ध्यान रखेंगे। नम नियम तीन, तीनों लिंगों में धातु का रूप वही रहता है, ध्यान रखेंगे। जो कर्ता है, कर्ता तो पुल्लिंग भी हो सकता है, स्त्रीलिंग भी हो सकता है, नपुंसकलिंग। क्रिया का लिंग नहीं होता। क्या? क्रिया का लिंग नहीं होता, इसलिए ये कह रहे हैं कर्ता किसी भी लिंग का हो पर क्रिया वैसी रहेगी। चाहे कोई पुरुष पढ़ रहा है अथवा कोई स्त्री पढ़ रही है, क्रिया पठती होगी, पठसी होगी, क्रिया का लिंग नहीं होता। ठीक है, जैसे हिंदी में होता है, है राम पढ़ रहा है, सीता पढ़ रही है। इंग्लिश में तो नहीं होता पर हिंदी में होता है क्रिया का लिंग, वैसा संस्कृत में नहीं होता। चाहे राम पढ़े चाहे सीता पढ़े, क्रिया एक जैसी प्रयोग होगी। नियम चार बता रहे, कर्ता में प्रथमा होती है और कर्म में द्वितीया होती है। माने वाक्य के अंदर हम ये पता कर लेंगे क्रिया को करने वाला वो कर्ता है और जिसको कर रहा है वो कर्म हो गया। तो जब जो कर्ता होगा, कर्ता को कहने वाले शब्द में हम प्रथमा व्यक्ति के रूप प्रयोग करेंगे और जो कर्म है उसमें द्वितीय व्यक्ति के रूप प्रयोग करेंगे। आगे नियम बता रहे हैं ये नियम पांच, अपदम न प्रयुंजीत, बिना प्रत्यय लगाए शब्द या धातु का प्रयोग ना करें। ये पहले भी पढ़ाया है आपको प्रारंभिक में भी, ये सारे प्रारंभिक में तो पढ़ाई दी सारी बातें, इसलिए इस पर बहुत ज्यादा हम समय नष्ट नहीं कर रहे, ठीक है। अपदम न प्रयुंजित माने संस्कृत भाषा में किसी भी शब्द को पद बना करके, पद का अर्थ है प्रत्यय लगा करके ही प्रयोग होता है। जैसे हम राम प्रयोग गलत कहें, जैसे जैसे रामा पठती, ये रामा में प्रत्यय लगा दिया, पठ में प्रत्यय लगा दिया, पठती। प्रयोग होगा, ऐसा नहीं कर सकते राम पठ, ये गलत है। राम मूल शब्द है, पठ धातु है, इसमें प्रत्यय लगा करके ही प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा गलत हो जाएगा। ठीक है? तो अपदम न प्रयुंजीत, बिना प्रत्यय लगाए शब्द या धातु का प्रयोग ना करें, उसमें प्रत्यय लगा करके ही प्रयोग करें। जैसे शब्द रूप हैं, हमारे 21 उनमें जो रूप है उन्हीं का प्रयोग करना, मूल शब्द का प्रयोग नहीं कर देना। ठीक चलिएगा, ये नियम हो गया हमारा। अब है आगे नियम छह। एक अर्थ वाले पर्यायवाची शब्दों में से एक शब्द का ही प्रयोग करें। पर्यायवाची शब्द आप जानते हैं, सिनोनिम्स बोलते हैं इनको। तो इनका कहना है कि वाक्य के अंदर जिस शब्द को हम प्रयोग कर रहे हैं, उसके पर्यायवाची का भी प्रयोग नहीं करना। या तो पर्यायवाची का ही प्रयोग कर लीजिएगा या उस शब्द का प्रयोग कर लिया, माने कि एक को ही रखना है। ठीक है। जैसे ये वृक्ष और तरुह, दोनों का अर्थ क्या एक है? तो या तो वृक्ष शब्द का प्रयोग कीजिएगा या तरु का कीजिएगा। ऐसा नहीं कि वृक्ष को भी तरु को दोनों को ही लगातार कर दिया, नहीं। पर्यायवाची शब्दों में से किसी एक का ही प्रयोग किया जाता है, सभी का नहीं प्रयोग किया जाता। ठीक है। तो ये आपको हमने जो पढ़ाने का पाठ था वो आपको पढ़ा दिया, ठीक है। इसी प्रकार से आगे जहाँ विशेष आएगा वहाँ पर हम विस्तार से देंगे, ठीक है, क्योंकि ये सब चीजें आपकी आ चुकी हैं प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी में, ठीक है। बस केवल आपको आवृत्ति कराई जा रही है अभी आरंभ आरंभ में, आगे चल के आएँगे, ठीक है। तो ये आपको अच्छा सा फिर दोबारा इसकी आवृत्ति कर लेनी है, ध्यान कर लेना है, ठीक है। अब इसका जो है गृह कार्य, यहाँ ये गृह कार्य आपको करना होगा, ठीक है। गृह कार्य मैं आपको दूँगा, अगली कक्षा में मिलान कराऊँगा यहीं पर, ठीक है। पहले ये क्या करते हैं, अब ये राइट साइड का है, ठीक है।
अभ्यास एक का अभ्यास कराएँगे। ये उदाहरण वाक्य देकर के समझाएँगे, ठीक है? जैसे नंबर एक, वह पढ़ता है तो क्या वाक्य बनेगा? साह पठती। दो, वे तो पढ़ते हैं या अथवा पढ़ रहे हैं, एक ही बात है, ठीक है? पढ़ते हैं अथवा पढ़ रहे हैं, उनके लिए हम सामान्य रूप से संस्कृत में एक प्रकार का ही वाक्य प्रयोग कर सकते हैं। तौ पठतः तीन, वे सब पढ़ते हैं, ते पठंती। चार, आप यहाँ आते हैं, भवान अत्र आगच्छति। अब देखिएगा, यहाँ पर भवान के साथ में प्रथम पुरुष आया है। सब जगह कर्ता के अनुसार क्रिया का वचन आ रहा, पुरुष आ रहा। पाँच, आप दोनों हँसते हैं, भवंतौ हसतः। छ, आप सब जाते हैं, भवंतः गच्छन्ति। सात, आप लिखती हैं तो भवती लिखती, भवती बताया था आपको। है, भव, भवती माने आप स्त्रीलिंग में तो यहाँ पर ही प्रथम पुरुष हो गए। नंबर आठ, वहाँ क्या हो रहा है? तत्र किम भवती। तत्र भी आया था, किम भी आया था, किम माने क्या होता, भवती माने हो रहा है। यहाँ पर आपको बहुत सारे पा, हमारे पढ़ाने वाले पढ़ रहे हैं, पढ़ते हैं। ये आगे की बात आगे भी समझ लेंगे। इसके लिए आप ऐसे सामान लट लकार का प्रयोग कर सकते हैं। रहा है, रही है, में हम जो सामान्य रूप है उसका प्रयोग कर सकते हैं। ये ध्यान रखेंगे। जो जिसको हम कह रहे हैं वो अपने आप प्रसंग को देख करके समझ जाएगा कि रहा है या रही, रहा है अथवा पढ़ते हैं या पढ़ रहा है, वो अपने आप समझ जाएगा। प्रसंग को देख करके ये समझ लिया जाता है कि यहाँ पर क्रिया अभी चल रही है अथवा सामान्य रूप से क्रिया होती है। क्या बताना चाह रहा है वक्ता, ये अपने आप बोध हो जाता है, ठीक है। कई आपको पढ़ाने वाले कुछ अलग बताएँगे इसमें, वो अभी जैसे क्षत्रिय प्रत्यय, शानच प्रत्यय का रहा रही, ऐसा कोई व्याकरण का नियम नहीं है। ये वैसे पढ़ा दिया हमने क्षत्रिय शानच का आपको प्रारंभिक में, परंतु व्याकरण का कोई नियम नहीं है ऐसा। क्षत्रिय शानच का भी प्रयोग कर सकते हैं और इसका भी कर सकते हैं, ठीक है।
अब क्या करना है आपको? अब गृह कार्य आपको दिया जा रहा है, ठीक है। ये वाक्य आपको एक नोटबुक बना लीजिएगा, उस पर आपको ये बनाने हैं, ठीक है। विशेष बातें भी लिखते जाइएगा। संस्कृत बनाओ, नंबर दो। का, वह लिखता है, वह गाँव को जाता है, वह आता है, बालक पढ़ता है, राम लिखता है, मनुष्य हंसता है, राजा यहाँ आता है, राम विद्यालय जाता है, आप वहाँ जाते हैं, वह मनुष्य कहाँ जाता है। अब आपको बनाना है, आराम से बना सकते हैं। ख में बता रहे हैं, द्विवचन के वे दोनों हँसते हैं, वे दोनों कहाँ जाते हैं, दो आदमी यहाँ आ रहे हैं, दो राजा वहाँ जा रहे हैं, वे दोनों जहाँ जाते हैं वहाँ हँसते हैं, आप दोनों आते हैं। ये ख हो गया। ग में आपको क्या करना है? सत्रह, वे सब यहाँ आते हैं, वे सब बालक विद्यालय जा रहे हैं, वे मनुष्य कहाँ जा रहे हैं, आप सब पढ़ रहे हैं, वे सब पढ़ते हैं, वे सब लिखते हैं, ठीक है। तो ये आपको 22 अनुवाद बनाने हैं, ठीक है। यहाँ ये जो सब है, सबकी संस्कृत आपको नहीं लिखनी है, यहाँ ये ते कर देंगे, ते माने वे सब, अपने आप ही आ जाएगा, ठीक है। सबके लिए अलग से संस्कृत आपको नहीं लगानी है, नहीं तो आप कहें ते माने वे, तो ते का अर्थ ही होता है वे सब, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर आपको थोड़ी सी कठिनाई हो सकती है, बता सकता हूं, वैसे तो बता देता हूं। यहाँ पर ये जो दिया है ये एक वचन में दिया है, ठीक है, एक वचन में। इसका द्विवचन और बहुवचन भी आपको बनाना है। तो द्विवचन में इसका बनेगा आपका भवन्तौ, मैं बता देता हूं आपको अभी क्या भवन्तौ, और बहुवचन में बनेगा भवन्तः, ठीक है, ये बहुवचन में बन गया। अब आप बना लीजिएगा ऐसे ही इसका इसका क्या बनेगा, ये तो भवती भवत्यौ और भवत्याः, ये दिव, ये भवती एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। यदि वाक्य जो बहुवचन में द्विवचन बनाने के लिए बताएँ, यदि आ रहा है तो ये कर सकते हैं आप, ठीक है। क्रिया आपको बताई दी है। ये हुआ आपका, चलिएगा। और आगे आगे ये बता रहे हैं, अशुद्ध वाक्य और शुद्ध वाक्य, ठीक है। ये अशुद्ध है, ये शुद्ध है, और ये नियम संख्या देखिए जो नियम लगा है उसके कारण से। ये रामम विद्यालय गच्छति तो इसमें गलत है। क्या होना चाहिए? रामा विद्यालयम गच्छति। चौथा नियम है, चौथा नियम क्या कह रहा था कि जो कर्ता में तो प्रथमा होती है, कर्म में द्वितीय होती है। यही तो था। तो यहाँ गलत कर दिया, कर्ता में द्वितीय कर दी, कर्ता कर्म में प्रथमा कर दी। तो चौथा नियम लग गया। भवान तत्र गच्छति। तो भवान गच्छन्ति लिखा है, गलत है ये। ये एक वचन है तो ये भी एक वचन होगा। भवान तत्र गच्छति। ये पहला नियम लगा इसमें। तीसरा, मनुष्य आगच्छन्ति तो ये द्विवचन है, ये बहुवचन है, गलत है। तो मनुष्य आगच्छतः, ये प्रथम नियम के अनुसार ये बनेगा। ये नियम संख्या लिखी है, ठीक है, जो नियम अभी पढ़ाए थे। यत्र गच्छता तत्र हसंती तो ये गलत है। यत्र गच्छता तत्र हसता, यहाँ द्विवचन है तो वहाँ पर भी द्विवचन होगा। जो जहाँ जाते हैं वहाँ हँसते हैं। तो जहाँ तो दो ही तो हैं तो दो ही यहाँ पर आ जाएँगे। तो यत्र गच्छता तत्र हसता, यहाँ पर द्विवचन वाला दूसरा नियम आ जाएगा। ठीक है, दूसरा नियम क्या है हमारा? ये वाला दिखा देते हैं आप। भवत शब्द के साथ सदा प्रथम पुरुष आता है, ये दूसरा नियम नहीं लगेगा इसमें, पहला ही नियम लगेगा। क्या इसमें ये गलत लिखा हुआ है? ये यहाँ प्रथम नियम ही है, ये द्वितीय नियम नहीं है। माने यहाँ द्विवचन है तो यहाँ पर भी द्विवचन, अर्थात इनका कर्ता दो है तो यहाँ पर भी दो ही कर्ता होंगे। देखो जो यहाँ पर जहाँ जाते हैं वो वहाँ हँसते हैं, तो जो जाने वाले दो हैं तभी द्विवचन क्रिया आई, तो हंसने वाले भी दो ही होंगे, तो नियम एक लगेगा वहाँ। पाँच, बालका विद्यालय गच्छति, गलत है, ये गलत है और ये भी गलत है। क्या वो बालका विद्यालयम गच्छन्ति, इसमें एक तो नियम ये लगेगा आपका पहला और पांचवा लगेगा, ठीक है। कर्म में द्वितीया होगी, ठीक है।
इसमें एक मिनट, इसमें ये नियम बता रहे हैं। हम्म। प्रथम नियम तो इसलिए लगेगा क्योंकि जो कर्ता है, कर्ता। कर्ता के अनुसार क्रिया होनी चाहिए तो क्रिया बहुवचन है, कर्ता बहुवचन, क्रिया बहुवचन हो गई, ये तो पहला नियम लग गया। फिर पांचवा नियम पांचवा नियम यह बिना प्रत्यय के किसी शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए, मूल शब्द कर दिया। क्या प्रत्यय लगा करके प्रयोग करना है? विद्यालयम। ठीक है? तो ये। अब है आगे, शुद्ध करो तथा नियम बताओ। ये आपको करना है, ध्यान रखेंगे। मैं अगली जो उत्तर पत्रिका की वीडियो होगी उसमें बताऊँगा आपको। अभी आपको ही करना है। सह पठंती, यहाँ पर सही क्या होगा? तऊ लिखती, यहाँ पर सही क्या आपको सही करना है? ध्यान देंगे, पहले शब्द को देख करके पीछे वाले शब्द को सही करना है। पीछे वाले शब्द को देख करके पहले वाला नहीं करना है, ये ध्यान रखेंगे। ठीक है? तो ये आपका गृह कार्य है, ये भी, ये कर लीजिएगा, आगे कक्षा में चेक कराऊँगा। और क्या है? नंबर पाँच, अभ्यास संस्कृत में, का। ये बता रहा है का इसमें है, इस वाले में। नंबर दो नंबर दो कहाँ देखना है आपको? ऊपर ये नंबर दो आया था, ये वाला। ये इस नंबर दो को ये संकेत दे रहे हैं, ठीक है? तो नंबर दो में बता रहे हैं कि नंबर दो के जो का के वाक्य हैं, का विभाग है उसमें का के वाक्यों को द्विवचन और बहुवचन में बदलो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इनको पहले तो ये बना लेने, जैसे कि हैं वैसे के वैसे बना लेने, फिर इसको ये द्विवचन में और बहुवचन में भी बनाने, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इनको द्विवचन में भी बनाना है, ठीक है। और फिर आगे वाला जो ख विभाग है उसमें हाँ, दो में ही ख भी है। ख के वाक्यों को एक वचन और बहुवचन में बदलना है। वहाँ द्विवचन में बने हुए हैं तो फिर उनको एक वचन और बहुवचन में भी बनाना है। और क्या है, पठ लिख गम, आगम के प्रथम पुरुष के रूप लिखो। तो आपको प्रथम पुरुष के नहीं लिखने हैं, तीनों पुरुषों के लिखने हैं। तो तीनों पुरुषों के आपको याद हैं इसलिए याद कर लिए आपने, तीनों के लिखने हैं। घा बालक नृप नर नृप विद्यालय के प्रथमा कर्ता और द्वितीय कर्म के रूप लिखो। तो इसका आपको क्या करना है, आपको इनके सभी रूप लिखने हैं, प्रथमा द्वितीय के नहीं लिखने, सारी विभक्तियों के लिखने हैं, संबोधन सहित सातों विभक्तियाँ।
ये आपका गृह कार्य दे दिया मैंने आपको, ठीक है। अब आपको ये करना है अगली कक्षा में, जो इसके मैं जो चेक कराने का कार्य वो मैं मिलान कराऊँगा, ठीक है। अब आपसे अंत में फिर निवेदन किया जाता है, ये कक्षाएँ हमारे उन्हीं पाठकों के लिए जिन्होंने इस पुस्तक को पढ़ लिया है अथवा जिनको पहले से सामान्य संस्कृत आती है, उनको ही लाभ होगा। वो ही अपनी संस्कृत भाषा को इम्प्रूव कर सकेंगे इस कोर्स के द्वारा। ये सेकंड लेवल का कोर्स है, ये फ़र्स्ट लेवल का नहीं है। यदि आपने बिल्कुल संस्कृत नहीं सीखी है तो आप इस कोर्स को पढ़िएगा, ठीक है। चलिए फिर अब मिलान कराएँगे अगली कक्षा में, फिर उसी में आपको पढ़ाएँगे भी, ठीक है। ऐसे चलेगा। पुस्तकें अवश्य मंगा लीजिएगा, ले लीजिएगा। सर्वेभ्यो नमः।